हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को, पाइए चैनल से जुड़े लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स।
नमस्कार मित्रों, मैं दीपक आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल पर जिसका नाम है Study With Deepak Sir. तो सबसे पहले निवेदन है आपसे, अगर आप मेरे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ नीचे एक लाल बटन होगा जिस पर सब्सक्राइब लिखा होगा, उसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको लगातार मिलती रहेगी यूपी और बिहार एसआई की अपडेट और उनसे जुड़े प्रैक्टिस सेट लगातार। तो एक निवेदन है आप लोगों से, अभी कुछ दिनों पहले कि ये न्यूज़ आई थी यूपी पुलिस में अब और दरोगा भर्ती नहीं होगी। इसके कारण हमारे पास हज़ारों लोगों के फ़ोन और कमेंट आए, बड़ा परेशान किया लोगों ने मुझे कि आखिर क्या कारण है सर, जो एग्ज़ाम हम लोग का होना था क्या वो कैंसिल हो गया है, ये क्या मतलब है इसका, हमको समझ नहीं आया। तो आप लोग को मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, इसको पूरी तरह से पहले पढ़ते हैं। इसमें लिखा हुआ है, उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा है कि पुलिस में सब इंस्पेक्टर के पद के लिए अब और रिक्तिकाएँ नहीं हैं, इसलिए और भर्ती नहीं की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने 500 के लगभग याचिकाएं देने वाले याचिकाकर्ताओं को कहा है कि 2011 की भर्ती परीक्षा के सफल उम्मीदवार हैं, उन्होंने उसे सेवा में रखने के लिए आवेदन किया है। जस्टिस कुरियन जोसेफ की पीठ के समक्ष की यूपी सरकार ने अधिवक्ता कमलेन से कहा कि सरकार की 2011 की भर्ती में 4010 रिक्तिकाएँ थी जिन्हें भर लिया गया है। इसमें लिखित में वाइटनर का प्रयोग करने वाले 809 लोगों को सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार दो हज़ार सेवा में से 2016 में सेवा में रख लिया गया था। अब पुलिस में एमआई के पद की रिक्तिकाएँ नहीं, एसआई के पद की रिक्तिकाएँ नहीं बची हैं। तो उम्मीदवार की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता ने पीठ से कहा कि उम्मीदवारों ने सभी टेस्ट सफलतापूर्वक पास किए हैं, उनकी गलती सिर्फ इतनी थी कि वे परीक्षा के मामले में हाई कोर्ट नहीं गए। कोर्ट ने मामले को 21 तक स्थगित कर दिया था। तो मतलब अब इसका मतलब सिर्फ इतना है कि जो 2011 की वैकेंसी के लिए 4010 दरोगा के पद आए थे, उसमें लगभग पैंतीस छत्तीस सौ लोग भर्ती कर लिए गए थे, नहीं मतलब बत्तीस सौ लोग भर्ती कर लिए गए थे और कुछ लोग वाइटनर वाले थे, उनको भी 2016 में भर्ती कर लिया गया था। फिर फिर कुछ लोग बचे थे जिन्होंने अपनी याचिका हाई कोर्ट में दायर नहीं की थी, तो उनको भी भर्ती कर लिया गया है। उनकी गलती सिर्फ इतना थी कि उन्होंने हाई कोर्ट में याचिका दायर नहीं की थी, लेकिन वो हर तरह से फिट थे, हर तरीके से पास थे, तो उनको भी भर्ती कर लिया गया है। तो ये बात केवल 2011 भर्ती प्रक्रिया के लिए बोली गई है कि जो वो भर्ती प्रक्रिया थी 4010 वाली, वो पूरी हो गई है, अब उसमें किसी और को भरने की आवश्यकता नहीं है। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपका जो एग्ज़ाम 5 दिसंबर से है UP SI 2016 वाला, वो नहीं होगा, तो आप गलत हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि 2018 में UP SI की जो वैकेंसी आने वाली है वो नहीं आएगी, तब भी आप गलत हैं। तो आप ये सब छोड़कर अपने एग्ज़ाम की तैयारी में जुट जाइए, वैकेंसी भी नहीं ज़रूर आएगी, आपका एग्ज़ाम भी 100% होगा। इस बात को आप अपने दिमाग में रख लीजिए।
तो मित्रों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपसे एक निवेदन है, अगर आप वीडियो देखते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेगा यूपीएसआई और बिहार एसआई का प्रैक्टिस सेट बिल्कुल फ्री शाम को आठ बजे। तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।